Welcome to IndianCoding dot com. इस क्लास में हम सीखेंगे HTML attributes के बारे में और साथ साथ हम ये जानेंगे कि HTML tag, HTML element और HTML attribute में अंतर क्या होता है। देखिए, ऐसा समझने के लिए हमें सबसे पहले ये देखना है कि पहले क्लासेस में हमने ये जाना था कि HTML जो सबसे ऊपर लिखा हुआ है, फिर इससे नीचे हेड लिखा हुआ है, फिर टाइटल लिखा हुआ है, ये सभी हमने समझा था कि टैग्स कहलाते हैं। फिर इसके बाद में हमने एलिमेंट समझे कि ओपनिंग टैग और क्लोजिंग टैग के बीच में जो लिखा है वो कंटेंट है, और इसको पूरे को अगर हम समझें तो ये कहलाता है एलिमेंट्स। अब एट्रीब्यूट्स क्या हैं? एट्रीब्यूट्स हैं जो कि पूरे एलिमेंट के कैरेक्टरिस्टिक्स को बताते हैं। यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं कि जैसे ये कंटेंट जो है इसका कलर क्या होगा, ये स्टाइल्स वगैरह जितने भी हम यूज करते हैं, आ, कभी भी फर्स्ट टैग जो किसी एलिमेंट का होता है, यानी कि यहाँ पर हम पैराग्राफ एलिमेंट की बात कर रहे हैं और पैराग्राफ एलिमेंट का पहला टैग ये पी, इसमें जो देखिए यहाँ पे ये हमने क्लोज किया है यहाँ पर और यहाँ से हमने स्टार्ट किया था, तो ये जो ओपनिंग टैग है इसको स्टार्ट करने से बंद करने तक जो भी कुछ हमने बीच में लिखा हुआ है मेन टैग के अलावा, ये एट्रीब्यूट्स हैं और यही हमें समझना है। तो एक बार हम अंतर समझ लेते हैं फिर से। टैग होता है किसी भी तरह का जो HTML में कोडिंग करेंगे तो उसके अंदर हमें टैग्स का इस्तेमाल करना पड़ता है कोडिंग को डिफाइन करने के लिए, कुछ भी लिखने के लिए और रंग देने के लिए, या फिर आप कोडिंग के अंदर किसी भी तरह का कोई भी प्रोजेक्ट से संबंधित नया स्ट्रक्चर तैयार करना चाहते हैं उसके लिए। अब ये टैग्स हैं, ये कंटेंट है और टैग ओपनिंग टैग से क्लोजिंग टैग तक पूरे का पूरा एलिमेंट कहलाता है। और ओपनिंग टैग के अंदर जो हम लिखते हैं पूरे एलिमेंट की कैरेक्टरिस्टिक्स की वो कैसा दिखेगा, वो सब कुछ एट्रीब्यूट कहलाता है। तो ये है एट्रीब्यूट और तीनों में डिफरेंस। Thank you.